देवास में कॉंग्रिस के राष्ट्री अध्यक्ष राहुल गानी के 8 फर्विरी को भूपाल आगमन की तैयारियों को लेकर शहर में कॉंग्रिस की बैठक आयोजित की बैठक में प्रभारी मंत्री जीतु पटवारी और मधिप्रदेश प्रभारी संजय कपूर सहित कॉंग्रस विधार पदाधिकारी और कारेकरता उपस्तिक थे मंत्री जीतु पटवारी की लोग सभा में जीत को लेकर फोकस करने के बाद कारेकरताओं को संभोधित करते हुए कही वही विधान सभा में जिन वादो में कॉंग्रिस प्रत्याशी जैसे इंग ठाकुर को हार का सामना करना पड़ा था उसकी समिश्या करने को कहा देवास में बैठक के दोरान मंत्री पटवारी ने नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गफ के लाश विजवर्गयों और शिवरा सिंग चोहान पर निशाना साथ ने हुए कहा कि वो कॉंग्रिस पदादीकारियों के बारे में टिपणी करने में भाशा की मर्यादा का ध्यान क्यात रहे कि पटवारी का ये व्यक्तित्व प्रयका गांधी के बारे में भाजपफ अदिकारियों के द्वारा किये गए अब अद्र व्यावार पर चुटकी लेते हुए कहा गया इसा काम वो करने के लिए मजबूत हो जाए उनके लिए साथ चलेंगे आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद जय हिन जय भारत इनर्जी विवाद पर क्या कहेंगे आप अभी देश में जिस तरीके के संकी डाचे को जोधी जी ने प्रदान मंत्री देश के इस लिए उनकी जुम्मेवारी है कि इसको बचा के रखे इसमें विश्वास रखे इसमें भरोसा रखे आवाट पोस्त मुद्दे पर सुप्र अगर उनकी ऑपिंद्रा कांदी जी से अगर उख उनकी क्योम्मे जो अगर मिलते हैं और कर्म से बौड मिलते चेहरे से बौड के क्या करा लें हो इनके नहीं क्यों आप देखो गोपाल भार्गिव जी केलाश उज भर की जी शिवराifi छोहान जी इनके बयान केसे आ मद्यप्रदेश का गोरव है पूर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहां की 13 साल मुख्यमंत्र है। हटने के बाद विचलित केसे हूँ आप एक वेक्ति नहीं हो एक पत की गरीमा को जिया है आप आप केते मैं मद्यप्रदेश ठप कर दूंगा आप क découvrir का गांधी को लेकर अलगर अलग अलगत्तर है के बयां दिये केला शुजय और भारगवजी का ब लियांका जीसे इत्ता डर क्यों में लोगों को पिरयका跟大家 वियंकर क्या अंदर से क्या हो राओ ? विचलन क्यों है साब दिखता है कि उनके आने से ये लोग दरे हुए है सेमे हुए है कि सत्ता अभी प्रदेश की गई आगे देश की अच्छा कारे करता हो कि बेठत में आपने मोधी जी पर वार किया और कहा है कि आप क्यों याद आई जनता कि अंतरीम बजट पर आपने सव है कि अब देश एक तरफा एक विक्ति चला रहा है एक सरकार चला रही है इस पर वहुमत की चला रही है देश में कुछ होगा बदलाओ और बदलाओ के वोट नहीं है उन्हें पांस साल केवल 27 से 30 दिन 35 दिन बचे हैं अचार सहीता को तब उन्होंने बजट लाए और रहा विला देंगे तो यह अंतिम याद केसे आई यह सवाल है देश के सामने मैं समझता हूं देश समझता है मोदी जी जाएंगे इस पूरे बजट का आर्थ है था कि बीजेपी जाए कि और कांग्रेस आए अभी आपने जिक्र करा मीटिंग में कि आप सब लोग अपनी अपनी यह एसा है यह हमारा सेर है जीतू पट्वारी का भाई है बहुत अच्छा इंसान है बहुत अच्छा काम करता है क्या है और लगातार कांग्रेस के लिए बहुत सालों से मेहनत करते हैं मैं कि शेयर अद्देग जी को मेरे साठी बीड की जर्रत ने अपने आप बहुत